हेलो एवरीवन, आज हम क्लास सिक्स का chapter the king and the tree goddess के बारे में पढ़ेंगे। इस स्टोरी के ऑथर हैं रस्किन बॉन्ड और ये है UNIT 2a। स्टूडेंट्स, ये सेकेंड पार्ट है, इसका फर्स्ट पार्ट हम पहले के वीडियो में पढ़ चुके हैं। आई होप आपको याद होगा, पर चलिए फिर भी थोड़ा सा हम लोग समरी जान लेते हैं। हिमालय की तराई पे एक राजा रहते थे और वो अपने लिए एक महल बनाना चाहते थे, ऐसा पैलेस जिसके बारे में ना कभी किसी ने सुना हो और ना कभी देखा हो। तो वो डिसाइड करते हैं कि पूरा पैलेस एक कॉलम यानी कि एक, एक स्तंभ पे रहेगा, जिसके लिए पेड़ का ज़रूरत था। तो वे अपने आदमियों से कहते हैं कि जाके पेड़ काट के लाओ। तो देवदार का पेड़ उन्हें मिल तो गया, लेकिन वो काट के लाना इम्पॉसिबल था। इसलिए राजा अपने बेटे को बुलाते हैं और कहते हैं कि जाओ हाथी को लेके जाओ। हाथी भी बिना काम के वापस आ जाता है, खाली हाथ ही आ जाता है। तो स्टूडेंट्स, ये हम पढ़ चुके थे, आइए देखते हैं इसके बाद का क्या होता है। Very well, said the king angrily, in one of my parks you must find me a tree just as big as any in the forest. Bring it to me within 7 days. After much searching, the king's men found a splendid deodar tree growing not far from the city. It was worshipped by the people of many villages around about, because within it lived a goddess, and it was she who gave to the tree its great strength, size and beauty. तो राजा गुस्से में कहते हैं, जब नहीं काम होता है तो राजा गुस्से में अपने जो प्राइम मिनिस्टर था उससे कहते हैं कि जाओ मेरे किसी भी पार्क से कोई पेड़ खोज के लाओ और ये काम जो है 7 दिन के अंदर हो जाना चाहिए। तो राजा जो है ऐसा ऑर्डर दे देते हैं। बहुत खोज के बाद उन लोगों को एक देवदार का पेड़ मिला जो कि शहर से बहुत दूर नहीं था। आसपास के गांव के लोग उस वृक्ष की पूजा करते थे क्योंकि वहाँ पे एक देवी का निवास था, मतलब कि एक देवी, एक गॉडेस उस पेड़ में रहती थी और वो गॉडेस ही उस पेड़ को इतना ज़्यादा स्ट्रेंथ और साइज़, ब्यूटी सब कुछ दे रही थी। तो उन लोगों को फाइनली उनका जो सर्च था वो पूरा हो गया और उन्हें पेड़ मिल गया। When the Prime Minister and his men had decided that the column for the king's palace must be made from this lofty deodar tree, they came with garland, lamps and music to pay their respect to the goddess inside and to warn her that she must leave her abode. Within 7 days it had to be cut to the ground. तो जब प्रधानमंत्री जो है वो अपने सैनिकों से डिसाइड कर लेते हैं कि इसी पेड़ से जो राजा के पैलेस का कॉलम यानी कि पिलर बनेगा, तो वे माला, दिया आदि लेके आते हैं ताकि वो उस वृक्ष की पूजा कर सके और उन्हें वार्निंग दे सके कि 7 दिन के अंदर वो यहाँ से चले जाए, और सभी कोई पूजा करना स्टार्ट कर देते हैं।
They lighted their lamps and placed them in a circle round the tree. They hung their garlands upon the branches and tied nosegays among the leaves. Then, joining hands, some danced and others sang. The tree goddess heard and understood what was about to happen. She remained quiet as a resting breeze for a few moments, and all have leaves began to whisper and topmost branches bowed. तो वे लोग जो हैं वो लोग उस पेड़ के सामने में बैठ जाते हैं और उसकी पूजा करने लगते हैं। वे माला पहनाते हैं, फिर उसकी परिक्रमा करते हैं और कुछ लोग उस पेड़ के आसपास में डांस भी करते हैं, गाना भी गाते हैं। अब तक ट्री गॉडेस को समझ में आ चुका था कि क्या होने वाला है, लेकिन फिर भी वो चुपचाप थी और सारे पत्ते आपस में बातचीत करने लगे और जो सबसे ऊंची डाली थी, जो टॉप मोस्ट ब्रांच था, वे भी झुक गया था। यानी सब कोई समझ चुके थे कि नेक्स्ट क्या होगा। The men went away satisfied that she had heard and understood. That night, when the king was asleep, a glorious figure draped in shining green foliage appeared to him and spoke in a voice that was like the rustle of autumn leaves. तो सैनिक भी समझ चुके थे कि ट्री गॉडेस को सब पता है कि अब नेक्स्ट क्या होने वाला है या फिर वे लोग वहाँ पे क्यों पूजा कर रहे हैं। उसी रात में जब राजा सो रहे थे तो एक ग्रीन परछाई उनके सामने में आके खड़ी हो जाती है और वो आवाज़ जो था वो शरद ऋतु के पत्तों के झंझनाहट जैसे आवाज़ में बोलना स्टार्ट करती है। I am the goddess of the deodar tree, great king. Your men have told me that you intend to cut me down. I have come to beg you to change your mind. No, my mind is made up, answered the king in his dream. Yours is the only tree in all my parks strong enough to support by itself a palace, and therefore I must have it. तो वो जो ट्री, जो परछाई आता है, जो परछाई आई थी किंग के सपने में, वो कहना स्टार्ट करती है कि मैं देवदार की पेड़ की गॉडेस हूँ। आपके आदमियों ने मुझे बताया कि आप मुझे काटने वाले हैं, इसलिए मैं यहाँ आई हूँ ताकि आपसे विनती कर सकूँ कि आप मुझे ना काटें। तो राजा कहते कि ना, ऐसा नहीं हो सकता है, मैंने अपना मन बना लिया है और क्योंकि आपका ही पेड़ एक ऐसा पेड़ है जो कि मेरे पैलेस में कॉलम का काम कर सकता है, इसलिए मैं आपको ज़रूर काटूंगी, काटूंगा।
But consider, O king, for hundreds of years I have been worshipped by the people of all the villages in your kingdom, and nothing but good has gone out from me to them. The birds nest in me. I send a most lovely shade upon the grass. Men rest against my trunk, and wild creatures rub themselves against me. The earth blesses me, sends up new plants and herbs under my protective arms. तो वो जो देवी है वो कहना स्टार्ट करती है कि मैं सौ सालों से मैं यहाँ पे हूँ और गांव वाले मेरी पूजा करते हैं। मैंने उन्हें हमेशा अच्छा ही दिया है। चिड़िया अपना घोंसला बनाती है मेरे ऊपर, मैं सबको छाया देती हूँ और मेरी ही छाँव में सब बैठ के आराम करते हैं। मेरी ही छाँव में छोटे छोटे पेड़ उगते हैं, इसलिए मैं सभी के लिए बहुत उपयोगी हूँ। I bind the earth with my strong root. Children play at my feet and women returning from the fields seek refuge in my coolness. All true enough. Good tree goddess, said the king, but all the same I cannot spare you. My mind is made up. My will cannot be shaken. The tree goddess spoke in tone of great sorrow. तो वो जो देवी थी वो कहना स्टार्ट करती है कि मैं ही जो हूँ वो धरती की जो मिट्टी है उन्हें अपनी जड़ों से बांध कर रखती हूँ। बच्चे मेरी छाया में खेलते हैं और जब औरतें खेत से वापस आती हैं तो वो मेरी ही छाँव में कुछ देर तक रुकती है, शरण लेती है और वहाँ पे रेस्ट करती है। तो राजा कहते हैं कि हे देवी, आप जो कुछ भी कह रहे हैं सब सही है, लेकिन मैंने अपना मन बना लिया है और मैं अब किसी भी कंडीशन पे अपना ये डिसीज़न चेंज नहीं कर सकता। Then mighty king, grant me one last request. Let me be fallen in three parts. First my head with crown of waving greenery, next my middle with its hundred strong arms and hands, at last my base which bears the heaviest and knottiest of my limbs upon it. जब राजा नहीं मानते हैं तो वो जो गॉडेस थी वो बहुत उदास मन से कहती है कि ठीक है, अब आप मेरी एक लास्ट विश को पूरी कर दीजिए, मेरी एक प्रार्थना को स्वीकार कीजिए। आप मुझे तीन पार्ट में काटिए। सबसे पहले मेरे सर यानी कि मेरे हरियाले के मुकुट को काटिए, फिर मेरे मिडिल पार्ट जो कि जिसमें कि बहुत सारे ब्रांचेज हैं, और फिर लास्ट में आप मेरा बेस मीन्स मेरी जड़ को काटिएगा। ये मेरा आपसे बस एक फर्स्ट और लास्ट विश है जो आप मुझे पूरा कर दीजिए।
This is a strange request, said the king. I have never before heard of someone who wished to suffer the death stroke thrice. Why not suffer it once and have done with it? The reason is plain, said the tree goddess. Dozens of young deodar trees have sprung from me. Should you fall me with one mighty stroke, my weight would certainly crush all my children to death. तो राजा वो सोच में पड़ते हैं, वो कहते हैं कि ये अजीब सा रिक्वेस्ट है, मैंने कभी नहीं सुना कि कोई तीन पार्ट में मरना चाहता है। क्यों ना एक बार में आपको काट दिया जाए और ये बार बार के दर्द से आप बच जाएं। तो वो देवी कहती है कि कारण इसका बहुत ही सिंपल है, मेरे नीचे बहुत सारे देवदार के नए पेड़ों ने जन्म लिया है और इसलिए अगर आप मुझे एक बार में काट देंगे तो बहुत सारे छोटे छोटे पेड़ जो है वो मेरे नीचे दब के मर जाएंगे और मैं उन्हें मरते नहीं देख सकती। But if I suffer the stroke three times and fall in three pieces, some of the young ones may escape. Is my prayer granted? Indeed it is, said the astonished king as the tree goddess faded from his vision. The next morning, the king called his children and his ministers and his foresters to him and told them that he had changed his mind and that the column for the new palace should be built of stone, not wood. तो फिर वो जो देवी थी वो कहती है कि अगर आप मुझे तीन पार्टों में काटेंगे तो मैं दर्द सहकर भी उन्हें थोड़ा सा मौका दे दूंगी ताकि वे वहाँ से चले जाएं और हो सकता है कि कुछ वहाँ से भाग भी जाए, इसलिए मुझे दर्द सहना बर्दाश्त है। फिर वह पूछती है कि क्या मेरी प्रार्थना को स्वीकार किया जाएगा? राजा कहते हैं हाँ, एकदम से। और वो देवी वहाँ से चली जाती है। अगली सुबह राजा अपने दरबारियों को बुलाते हैं, सबको बुला के वो कहते हैं कि मैंने अपना मन बदल लिया है, अब जो मेरा पैलेस है उसका कॉलम लकड़ी का नहीं बनेगा बल्कि अब वो मैं स्टोन का बनाऊंगा। For he said, within the deodar tree lives a spirit nobler than my own. And he told them of his vision, and they all marveled. And the king built his palace upon a great column of stone, and around its base he created a beautiful park. And the children of the city and the surrounding villages flocked to the garden to sit on the grass and enjoy the many beautiful flowers and trees had been planted on all sides.
तो वे कहते हैं कि अब मैं अपना जो कॉलम है वो स्टोन का बनाऊंगा। और वो कहते हुए वो सारा का सारा स्टोरी सुनाते हैं। वे कहते हैं कि उस पेड़ पे जो गॉडेस रहती है, यानी कि उनकी आत्मा मेरे से कहीं ज़्यादा पवित्र है। और फिर वो पूरा स्टोरी डिटेल्स में बताते हैं कि सपने में क्या हुआ था। और अंत में राजा अपना पैलेस पत्थर के कॉलम पर बनवाते हैं और पैलेस बहुत सुंदर बना। और पास में उस पैलेस के पास में वो एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा पार्क भी बनवाते हैं, जहाँ पे बहुत सारे पेड़ थे, बच्चे वहाँ आके खेलते थे, घास पे सभी बैठ के रेस्ट भी करते थे। आसपास में ढेर सारा पेड़ पौधा भी लगा हुआ था। Taking the example of the king, no one built their house of wood anymore. The houses were made of stone and the great deodars were able to spread freely through the forest. राजा से एग्जाम्पल लेके अब कोई भी लकड़ी का घर नहीं बनवाने लगा, सबके घर पत्थरों के बनने लगे और देवदार का पेड़ जो है वो फ्री होके जंगल में बढ़ने लगा। तो स्टूडेंट्स, इस स्टोरी से हम ये सीखते हैं कि पेड़ पौधा हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, वे हमें बहुत सारी चीज़ें देती है। इसलिए हमें पेड़ों को काटना नहीं चाहिए, बल्कि उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए और उन्हें संभाल के रखना चाहिए और उन्हें जो भी चीज़ की ज़रूरत हो, खाद पानी हमें देते रहना चाहिए, क्योंकि पेड़ हमारी जीवनदायिनी है। I hope आपको स्टोरी समझ में आया होगा। Thank you.